हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिसे आप गर्मा गर्म किसी भी वक्त बना के खा सकते हो। छोटी मोटी पार्टी में बना सकते हो, किट्टी पार्टी में बना सकते हो और यदि बारिश का मौसम हो तब तो बनाना तो बनता ही है। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। आज इस रेसिपी को हम बनाएंगे उड़द दाल और चावल से। उसके लिए क्या करना है, एक कप लेना है उड़द दाल, बिना छिलके वाली उड़द दाल है। तीन से चार घंटे के लिए भिगो के छोड़ना है और साथ में ही लेना है आधा कप चावल। चावल को भी दो घंटे के लिए भिगो के छोड़ देना है। दोनों को मिक्स करके नहीं भिगोना है, अलग-अलग भिगोना है कि अच्छी तरह से फूल जाए। तो अब क्या करेंगे, दाल को पीसना है स्टार्टिंग में। तो एक मिक्सी का जार लेंगे और जार में सारे दाल को डाल देना है। पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, थोड़ा बहुत रहेगा तो चलेगा। अभी दाल पीस चुका है, एकदम चिकना नहीं पीसना है, हल्का सा इस तरह हाथ से करेंगे ना तो दानेदार जैसा लगना चाहिए, दाल दाल वैसा पीसना है। तो इसका बहुत ही बढ़िया रेसिपी बनेगा। तो देखिए हमने पूरे दाल को पीस लिया है, एक बाउल में निकाल लिया है। अब क्या करेंगे, फिर से वही जार लेंगे और जार में चावल को पीस लेंगे। तो फिर से सारा चावल डाल देंगे जार के अंदर और थोड़ा सा पानी डाल के पीस लेना है। अब ये चावल भी पीस चुका है। चावल भी एकदम चिकना नहीं पीसना है चावल को, चावल भी जैसे हाथ से लेंगे ना तो दानेदार जैसा लगेगा कि चिकना नहीं रहना चाहिए। चिकना रहेगा तो रेसिपी बहुत मज़ेदार नहीं बनेगा। तो चावल को भी अलग बाउल में निकाल लेते हैं। तो देखिए चावल को भी हमने निकाल लिया है और दाल को भी। अब दाल को क्या करना है, फेंटना है। जैसे हम लोग दही बड़ा बनाते हैं तो कैसे फेंटते हैं, बस वैसे ही, मतलब इतना फेंटना ना कि एहसास हो कि हाथ दर्द हो रहा है, तभी तो रेसिपी बढ़िया बनेगी। फेंटते फेंटते दो से तीन मिनट जैसे ही होगा ना तो कलर चेंज हो जाएगा और क्वांटिटी भी बढ़ जाएगा। तो अब ये दाल पूरी अच्छी तरह से फेंट चुकी है। दाल के साथ साथ मेरी हाथ भी दर्द हो गई है। तो आप देख सकते हो क्वांटिटी भी बढ़ गई है, कलर भी लाइट हो गया है, झाग की तरह हो गया है। तो बस ऐसा ही हमें चाहिए। तो आप क्या करेंगे, इसमें जो चावल को हमने पीस के रखा है उसे डालना है। तो एक बार में पूरा नहीं डालेंगे, थोड़ा सा रख लेंगे, फिर ज़रूरत पड़ेगा उसी हिसाब से डालेंगे। तो डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। यदि आप चावल पीसा हुआ डाल देंगे और दाल में मिक्स करेंगे ना तो ज़्यादा मेहनत भी लगता है फेंटने में और जल्दी फेंटाता भी नहीं है, क्योंकि चावल भारी होता है और दाल हल्का होता है तो अच्छी तरह से मिक्स नहीं होता है। देखिए अभी पूरी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। तो अब इसमें डाल देते हैं नमक। ज़्यादा फेंटने का कारण क्या होता है कि हमने इसमें खाने का सोडा नहीं डाला है। एक कटा हुआ प्याज डालेंगे, बिना खाने का सोडा का ही बनाएंगे और थोड़ा सा धनिया पत्ती डालेंगे। यदि आपके पास लाल साग होगा ना, लाल भाजी, वो भी थोड़ा सा डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा कलर आता है।
अब सिर्फ मिक्स करना है, हल्के हल्के हाथ से मिक्स करेंगे तो हो जाएगा। तो अब ये मिक्स हो गया है, तो अब इसे हम साइड में रख देते हैं। तो अब बनाएंगे मिर्ची की तीखी चटनी। इस रेसिपी के साथ तीखी चटनी जाती है तो ज़रूर से आप बनाएं, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो क्या करना है, सात से आठ मिर्ची को एक घंटे के लिए भिगो के छोड़ देना है। एक घंटे में अच्छी तरह से फूल जाएगा। तो उसमें एक छोटे साइज़ का टमाटर डालेंगे, तीखा को बैलेंस करने के लिए डाल रहे हैं। तो अब इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा जो फुलाया हुआ पानी बचा हुआ था वो हमने डाल दिया। चार से पाँच कली लहसुन का डालेंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे, साथ में थोड़ा सा इसमें नींबू डाल देंगे। यदि नींबू नहीं है तो आप इसकी जगह दही भी डाल सकते हैं, दो चम्मच दही से भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब इसे ढक्कन बंद करके पीस लेना है। तो अब ये चटनी बन के रेडी हो गया है, कलर बहुत ही ज़ोरदार आया है, देख सकते हैं तीखी चटनी है, ये इस रेसिपी के साथ जाती है। तो अब इस चटनी को साइड में रख देते हैं। तो फिर चटनी बन के रेडी हो गई। तो अब चलते हैं बड़ा बनाने की ओर। तो आज हम क्या बना रहे हैं, बड़ा, उड़द दाल का बड़ा, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो तलने के लिए क्या करेंगे, कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। जब तेल गरम हो जाएगा तो नॉर्मल जैसे हम लोग बड़ा डालते हैं बस वैसे ही तेल में डालेंगे। बहुत ज़्यादा तेल को गरम नहीं करना है, मीडियम गरम करना है। मीडियम गरम तेल में बहुत ही अच्छा बनेगा ये बड़ा। अब गैस का फ्लेम हाई कर देते हैं। हाई फ्लेम में इस बड़े को पलट पलट के अच्छी तरह से तल लेना है कि इसका कलर पूरा चेंज हो जाए और क्रिस्पी भी हो जाए। चावल पीस के डालने से क्या होता है, तेल भी कम सोखता है और ज़्यादा अच्छा बनता है, एकदम क्रिस्पी बनता है। यदि किसी कारण चावल पीसा हुआ नहीं है तो चावल आटा भी डाल सकते हैं। अभी बड़ा का कलर पूरा चेंज हो गया है, एकदम क्रिस्पी भी हो गया है, ब्राउन कलर का भी हो गया है, गोल्डन हो गया है। तो अब इसे निकाल लेते हैं और बाकी का भी सेम इसी तरह से तल लेंगे। तो बस अब इस बड़े को सर्व कर लेते हैं। लाल मिर्ची की तीखी चटनी और मटर का छोला। ये छत्तीसगढ़ की बहुत ही फेमस रेसिपी है जिसे देहाती बड़ा कहते हैं। ये हर घरों में बनाया जाता है, हर फंक्शन में बनाया जाता है, सभी को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ज़ोरदार रेसिपी है। छोटे मोटे फंक्शन में आप बना सकते हो, किट्टी पार्टी में बना सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।